हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है election of 1937 and formation of Congress ministries. हुआ क्या कि तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस 1930 से 1932 के बीच हुई। इन तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस में जो भी रिकमेंड किया गया उसे मिला जुलाकर मार्च 1933 में एक वाइट पेपर पब्लिश किया गया। इस वाइट पेपर पर ब्रिटिश पार्लियामेंट में बहुत सारे डिस्कशंस हुए, कई सारी डिबेट्स हुई और इस पूरे प्रोसेस के बाद 1935 में इस सब के बेस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 लाया गया। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 की सबसे खास बात ये थी कि इस एक्ट ने सभी इंडियन प्रोविंसेस को ऑटोनोमस बना दिया था। यानी एक्ट ऑफ 1935 ने पहली बार देश में प्रोविंशियल ऑटोनॉमी इंट्रोड्यूस की थी और अब हर एक प्रोविंस यानी हर एक प्रांत में सरकार जो है वो इलेक्शन के बेस पर चुनकर आएगी। उस समय कुल मिलाकर 11 प्रोविंसेस थी जो इस मैप में लाइट ब्लू कलर से हाईलाइटेड हैं। 1937 इलेक्शन इन्हीं 11 प्रोविंसेस में हुआ। बाकी का जो ये लाइट ब्राउन रीजन है उसमें ये इलेक्शंस नहीं हुए थे और वो इसलिए क्योंकि ये सब प्रिंसली स्टेट्स थे। तो अब हम देखेंगे कि ये 11 प्रोविंसेस कौन-कौन सी थी, इनके नाम क्या-क्या थे। इनके नाम है Madras, Central Provinces, Bihar and Orissa, United Provinces, Bombay Presidency, Assam, North West Frontier Province, Bengal, Punjab और सिंध। इन 11 प्रोविंसेस में टोटल 1585 सीट पर जब साल 1936 में इलेक्शंस अनाउंस किए गए तो इन 1585 सीट्स में से 482 सीट्स जो हैं वो मुस्लिम कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व की गई थी। यानी इन पर सिर्फ मुस्लिम कैंडिडेट्स ही खड़े हो सकते थे। मुस्लिम लीग ने तो इन सभी सीट्स पर अपने कैंडिडेट्स खड़े किए ही थे, साथ में कांग्रेस भी पीछे नहीं थी। कांग्रेस ने भी अपने 58 मुस्लिम कैंडिडेट्स जो है वो इन रिजर्व सीट्स पर खड़े कर दिए। अब ये तो हुई लीडर्स की बात, बट इन लीडर्स को वोट कौन करेगा, यानी वोटर्स की भी बात कर लेते हैं। बेसिकली 1935 से पहले बहुत ही लिमिटेड लोगों के पास वोट करने के अधिकार हुआ करते थे, लेकिन अब एक्ट ऑफ 1935 के बाद अराउंड 3 करोड़ लोगों को वोट करने के राइट्स दे दिए गए, जो कि टोटल पॉपुलेशन के 14% थे। ऐसा बहुत ज़ोरों शोरों से ये इलेक्शन शुरू हो गए।
विधानसभा होता है, लोकसभा होता है, जहां जाना है हमको।
इन इलेक्शंस का रिजल्ट फरवरी 1937 में डिक्लेयर भी कर दिया गया। इन इलेक्शंस में कांग्रेस ने एक बहुत बड़ी जीत दर्ज की थी, 1585 सीट में से टोटल 707 सीट जीतकर। तो पहले नंबर पर रही कांग्रेस और दूसरे नंबर पर रही ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, जिसने टोटल 106 सीट जीती थी। लेकिन यहाँ मुस्लिम लीग के लिए ये सबसे दुख की बात थी, क्योंकि आउट ऑफ 482 सीट्स जो मुस्लिम्स के लिए रिजर्व थी, उनमें भी मुस्लिम लीग सिर्फ 106 सीट्स जीत पाई थी। इनफैक्ट 26 मुस्लिम रिजर्व सीट्स पर तो कांग्रेस के मुस्लिम कैंडिडेट्स ने मुस्लिम लीग के कैंडिडेट्स को बुरी तरह से हरा दिया था। अब क्योंकि मुस्लिम मेजोरिटी एरियाज में भी अगर मुस्लिम लीग के कैंडिडेट्स जीत नहीं पाए थे तो ये साफ हो गया था कि मुस्लिम लीग किसी भी मायने में मुस्लिम पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं करती थी, जैसा कि मुस्लिम लीग के लीडर्स दावा करते थे। और वहीं दूसरी तरफ सेंट्रल प्रोविंस, बिहार, उड़ीसा, मद्रास और यूनाइटेड प्रोविंस में कांग्रेस ने 50% से ज़्यादा सीट जीती थी, यानी इन पांचों प्रोविंसेस में कांग्रेस को एब्सोल्यूट मेजोरिटी मिली थी। तो यहाँ तो कांग्रेस ने अपनी मिनिस्ट्रीज फॉर्म करनी ही थी। इसके अलावा तीन और प्रोविंसेस यानी north west frontier province, Assam और बॉम्बे में कांग्रेस को एब्सोल्यूट मेजोरिटी तो नहीं मिली थी, लेकिन फिर भी कांग्रेस यहाँ पर सबसे बड़ी पार्टी थी और सबसे ज़्यादा सीट्स इन प्रोविंसेस में कांग्रेस ने ही जीती थी और सरकार बनाने के लिए सिर्फ पाँच और छः सीट्स ही कम पड़ रही थी। इसीलिए इन्होंने इन एरियाज़ में लोकल पार्टीज़ और लीडर्स के साथ मिलकर कोएलिशन गवर्नमेंट फॉर्म कर दी थी, यानी गठबंधन की सरकार बना दी थी। इसके अलावा पंजाब में मुस्लिम लीग और सिकंदर हयात खान की यूनियनिस्ट पार्टी ने एक गठबंधन की सरकार बना दी और साथ ही साथ बंगाल में भी मुस्लिम लीग ने फजलुल हक की कृषक प्रजा पार्टी के साथ मिलकर गठबंधन की सरकार बना दी। और अब बचा सिंध। यहाँ पर सिंध मुस्लिम पॉलिटिकल पार्टी ने सरकार बनाई थी। इन इलेक्शंस में एक सिग्निफिकेंट पॉइंट ये भी था कि यहाँ पर बी आर अंबेडकर की इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी ने बॉम्बे की सत्रह सीट्स पर कॉन्टेस्ट किया था, जिसमें से कि चौदह सीट्स ये जीत गए थे। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हालांकि क्योंकि बॉम्बे प्रेसिडेंसी में टोटल 175 सीट्स थी, तो आप 14 सीट से सरकार तो नहीं बना सकते, तो सरकार तो यहाँ पर कांग्रेस ने ही बनाई और वो भी गठबंधन की। तो अल्टीमेटली 1937 इलेक्शंस के बाद 11 में से 8 प्रोविंसेस में कांग्रेस ने ही अपनी सरकार बनाई। अब सरकार तो बन गई और लोगों को Congress Ministries से उम्मीदें भी बहुत ज़्यादा थी। कांग्रेस ने सरकार बनाते ही पूरी तरह से सिविल लिबर्टीज़ को बढ़ाना शुरू कर दिया। कई सारे लैंड रिफॉर्म्स, इंडस्ट्री रिफॉर्म्स और सोशल रिफॉर्म्स से रिलेटेड विधेयक पास कर दिए। For example Orissa, United Provinces, Bengal और दूसरी जगह जहाँ पे कांग्रेस की मिनिस्ट्रीज थी वहाँ पर टेनेंसी बिल्स लाए गए ताकि वहाँ के पीजेंट्स जो दूसरों की ज़मीनों पर काम करते थे उनकी लाइफ कुछ अच्छी की जा सके। इन बिल्स को हम इस वीडियो के पार्ट टू में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ऐसा करते हुए Congress Ministries को बने अब 28 महीने हो चुके थे। साल था 1939। कांग्रेस के भरसक प्रयास के बाद भी इंडिया के कई सारे सेक्शंस कांग्रेस के कामों से खुश नहीं थे, खासकर दलित, किसान और पीजेंट्स और इंडस्ट्रीज में काम करने वाला मजदूर वर्ग।
और इसी के साथ साथ All India Muslim League elections की हार को पचा तो पाई नहीं थी, तो इन्होंने भी एक कमेटी बनाई जिसका नाम था पीरपुर कमेटी। इस कमेटी ने एक रिपोर्ट बनाई जिसमें इन्होंने बताया कि कांग्रेस हिंदी और हिंदुओं को फेवर करती है और इसी के साथ साथ मुस्लिम्स को सप्रेस करती है। तो यहाँ पर इन्होंने मुस्लिम्स को हिंदूज के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया। इसी बीच पता चलता है कि वायसरॉय लॉर्ड लिनलिथगो ने 3 सितंबर 1939 को ये डिक्लेयर कर दिया कि इंडिया जो है वो वर्ल्ड वार टू में जर्मनी के खिलाफ ब्रिटेन के साथ मिलकर युद्ध करेगा। कांग्रेस ने इसे स्ट्रांगली ऑब्जेक्ट किया कि यार अब तो हम सरकार में हैं, हमसे एक बार पूछ तो लिया होता। इसके साथ साथ कांग्रेस ने अपनी एक डिमांड भी रखी कि ठीक है, आपने ये डिसीजन ले तो लिया है, लेकिन हम आपके साथ कॉपरेट सिर्फ तभी करेंगे जब आप ये प्रॉमिस करें कि वॉर ख़त्म होने के बाद आप हमें आज़ादी दे दोगे। लॉर्ड लिनलिथगो ने कहा कि देखो यार, आज़ादी दूंगा नहीं दूंगा ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन अब जो डिसीजन मैंने ले लिया है इसको तो मैं नहीं चेंज करूंगा अब, और इतना भड़कने की ज़रूरत क्या है।
ये तुम अपनी नेतागिरी कोनो और क्षेत्र में जाके करो, हमारा आशीर्वाद है, बहुत आगे जाओगे।
तो Congress Ministries ने भी इसका जवाब अच्छे से दिया। 22 अक्टूबर 1939 में सभी के सभी कांग्रेस मिनिस्टर्स ने अपने इस्तीफे दे दिए। इस वीडियो के notes Bookstawa dot com website पर अवेलेबल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Bookstawa चैनल पर हिस्ट्री की बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं, आप उनको देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही और वीडियोस को देखते रहने के लिए Bookstawa चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching Bookstawa.